दोस्तों, स्वागत है आपका Gearknowledge यानी आपके अपने चैनल पर। आज हम बात करेंगे TPMS यानी कि Tire Pressure Monitoring System के बारे में। आजकल की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में हमारे वाहनों के टायर अक्सर ज़्यादा दबाव और तापमान का शिकार हो जाते हैं। यह स्थिति कई बार टायर फटने की वजह बन सकती है, जिससे बड़े हादसे भी हो सकते हैं। खासकर गर्मियों में जब सड़कों का तापमान बढ़ जाता है, टायर का प्रेशर बढ़ना बहुत ही आम बात है। ऐसे में TPMS एक अत्यंत ज़रूरी तकनीक बन जाती है, जो कि टायर के प्रेशर और तापमान को लगातार मॉनिटर करता है और समय रहते हमको अलर्ट भी देता रहता है। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे jk Tyre की तरफ से आने वाले TPMS, जिसका कि नाम है JK tyre treel TPMS। ये आपको मिलता है कुछ इस तरह के बॉक्स में। देखिए मैंने मार्किंग कर रखी है आरएल। मैं आपको एक सेंसर दिखा रहा हूँ। ये ऐसे ही आपको आपको पांच डब्बे मिलेंगे, मैंने पांच लिए थे। तो कुछ इस तरह ये सेंसर आपको रखा मिलता है बॉक्स के अंदर। मैं दिखाता हूँ आपको सही से, थोड़ा क्लोजअप से। तो देखिए ये कुछ इस तरह का सेंसर आपको दिखना मिलता है। ये ही जो क्यूआर कोड है आपको स्कैन करना है एप्लीकेशन से, और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ में आता है ये TPMS। तो भाई भाई साहब ने देखिए हमारे टायर को, रिम को ओपन कर लिया है और ये इंस्टॉल कर रहे हैं हमारे एक सेंसर को। मैं आपको एक दिखाऊंगा, इसी तरह से पांचों टायर में मेरे इंस्टॉल हुआ है। तो आप देखिए ये काफ़ी ज़रा जुगाड़ वगैरह से बिल्कुल सही तरीके से कोशिश कर रहा है कि सेंसर ऐसे लग जाए कि बिल्कुल हिले ना। तो यहाँ पर कुछ एक आध स्क्रू वगैरह को इन्होंने ओपन किया है और उसके बाद शायद देखिए अब इस स्क्रू को इन्होंने उसमें पूरा प्लग करने के बाद रिम में अब दोबारा से इसको यहाँ पर टाइट कस रहे हैं और काफ़ी सही तरीके से काम हो रहा है। तो आप भी अगर कहीं कराइएगा तो ऐसे ही लोगों से कराइएगा जिनको पूरा आइडिया हो कि ये किस तरह से इंस्टॉल करना है, ताकि अगर ये हल्का फुल्का अगर ढीला रह गया तो यहाँ से आपकी एयर वगैरह भी निकल सकती है। तो इसलिए आप किसी प्रोफेशनल अच्छे टायर वाले की शॉप पे जाके ही इसको कराइएगा। देखिए बिल्कुल नहीं हिल रहा है, ये काफ़ी अच्छी तरह से लग चुका है ये।
तो चलो भाई आपको ऐप भी दिखा देते हैं। ये है ऐप जो कि मैंने इंस्टॉल करी है। ये ऐप आपको treel कस्टमर केयर से लेनी है। इस ऐप को आप प्ले स्टोर पे डाउनलोड मत करना, ये प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, लेकिन आप वहाँ से डाउनलोड मत करना, क्योंकि वहाँ पर जो एप्लीकेशन अवेलेबल है वो एंड्रॉयड ऑटो में सपोर्ट नहीं करती है, यानी कि वो एप्लीकेशन आपको अपने गाड़ी के एंड्रॉयड ऑटो में नहीं दिखेगी। लेकिन अगर आप कस्टमर केयर पर कॉल करेंगे और बताएंगे आपने परचेज़ किया है, तो वो आपको ये वाली एप्लीकेशन को शेयर कर देंगे और उसको ही आप इंस्टॉल करना। मैंने इंस्टॉल कर रखी है। तो कुछ इस तरह की देखिए jk Tyre की है। और देखिए यहाँ पर मैंने पांच परचेस किए हैं। तो ये फ्रंट है, ये फ्रंट लेफ्ट है, ये फ्रंट राइट है, ये रियर लेफ्ट है, ये रियर राइट और ये स्पेयर टायर है। और अगर सपोज करिए अगर कभी आप फ्यूचर में इन टायर को चेंज कराते हैं तो आप यहाँ पर इसको होल्ड करके इस तरह से चेंज भी कर सकते हैं, तो उसमें कोई इशू नहीं है। जैसे कि ये है, आप कहीं ले जाएंगे, जहाँ पर ले जाएंगे वहाँ पर ये चेंज हो जाएगा।
आपस में रिप्लेस हो जाएगा। तो मुझे अभी करना नहीं है, इसलिए मैं अभी नहीं कर रहा हूँ। तो कुछ इस तरह से आपकी कार का नंबर यहाँ पर दिख जाएगा और यहाँ पर कुछ इस तरह के manage vehicle, application help, FAQ, setting वगैरह भी आपको यहीं से दी जाएगी। प्रेशर की यूनिट आपको क्या रखनी है, पीएसआई में रखी है, टेम्परेचर यूनिट आपको सेल्सियस में रखनी है या फ़ारेनहाइट में रखनी है, और डार्क मोड आपको रखना है या फिर लाइट मोड रखना है या फिर ऑटो रखना है। तो कुछ इस तरह से आप आराम से ये सारी चीज़ें यहाँ इस एप्लीकेशन में देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप ये देखिए प्लस का आइकन है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर ओडोमीटर को क्लिक करके अपनी कार का ओडोमीटर की रीडिंग भी यहाँ पर प्रिजर्व कर सकते हैं। साथ ही अगर आप चाहें तो कोई रिमाइंडर लगा सकते हैं, अपने किसी भी एक्सपेंस को यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं, यहाँ पर एंट्री करके एक्सपेंसेस में, और रिफ्यूलिंग की हिस्ट्री भी आप यहाँ से कर सकते हैं। बाकी सारी हिस्ट्री या फिर कोई आपको दूसरा कोई सेंसर ऐड करना है तो ऐड कनेक्टेड पे क्लिक करके आप ये काम कर सकते हैं। अब जैसे देखिए ये पांचों मेरे सेंसर हैं, अब मैं किसी एक पर क्लिक करता हूँ। अब ये क्योंकि मेरी गाड़ी जो है नीचे बेसमेंट में खड़ी है तो उस चक्कर में ये यहाँ पर अपडेट नहीं हो रहा है, यहाँ पर रीडिंग पुरानी दिख रही है आपको। लेकिन इस तरह से आप जैसे अपनी गाड़ी के पास जाएंगे तो ये रीडिंग तुरंत ही वहाँ से सिंक हो जाती है विद इन सेकेंड। तो कुछ इस तरह से देखिए आप अपने पांचों टायरों का यहाँ से पूरा ही रिकॉर्ड देख सकते हैं कि क्या-क्या उनका हाल रहा है टेम्परेचर वगैरह से। तो कुछ इस तरह से आप देखिए पांचों का ये आ गया। आप चाहे तो किसी भी एक का रख सकते हैं, किसी का दो का कर सकते हैं या कुछ भी दे सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और आप यहाँ पर सेटिंग में आएंगे तो देखिए यहाँ पर आपको एक टैग आईडी दिखेगी और यहाँ पर आपको रिकमेंडेड प्रेशर कितना रखना है, लो प्रेशर कितना रखना है जो कि, और यहाँ पर हाई प्रेशर कितना रखना है, यानी कि रिकमेंडेड प्रेशर आपका कितना हो वहाँ पर एंट्री आपकी ये आएगी। लो प्रेशर 28, यानी कि 28 से कम जैसे ही प्रेशर आएगा आपको अलर्ट मिलेगा। और हाई प्रेशर मैंने रखा है 40, यानी कि जैसे ही 40 से ऊपर होगा यानी 41 होगा तुरंत ही मुझको अलर्ट मिल जाएगा। और टेम्परेचर जो है मैंने रख रखा है 60, तो जैसे ही टायर का टेम्परेचर 60 होगा तो वैसे ही मुझको अलर्ट मिल जाएगा और मैं कार को रोक के कार के जो टायर को कूल डाउन कर सकता हूँ। तो कुछ इस तरह की आपको रीडिंग यहाँ पर देखने को मिलती है और सेटिंग आपको देखने को मिलती है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चारों टायरों को आपका प्रेशर दिख रहा है, साथ ही देखिए यहाँ पर टेम्परेचर भी दिख रहा है 42 डिग्री और ये है प्रेशर। और यहाँ पर मेरे पास 5 सेंसर हैं, तो यहाँ पर आपको मैंने एक देखिए स्टेपनी वाला भी टायर का आपको पांचों का यहाँ पर दिख रहा है। तो इस तरह आप अपने एंड्रॉयड ऑटो से भी इस तरह का जो है पूरा इंटरफेस देख सकते हैं। देखिए एंड्रॉयड ऑटो में अगर आप जाएंगे तो आपको ये देखिए, ये जो एप्लीकेशन होती है ना, इन्हीं एप्लीकेशन में देखिए आपको यहाँ पर smart tyre की एप्लीकेशन जो है, देखिए मैं क्लिक हो गई। अगर मैं इसको दोबारा से दिखाऊं तो
करते हैं यहाँ पर देखिए smart tyre की एप्लीकेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी और ये आपको सीधे ही एंड्रॉयड के ऑटो में, मतलब एंड्रॉयड ऑटो में आपको ये विजुअल हो जाएगी और यहीं से आप आराम से इसको जो है एक्सेस कर सकते हैं। और अपने टायर का हर टाइम जितना भी टायर का टेम्परेचर है और प्रेशर है वो आप सीधे अपने देखिए गाड़ी के सीधे हेड यूनिट से ही देख सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी बात है। और अगर प्रेशर कम होगा, ज़्यादा होगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा।
तो दोस्तों इस TPMS यानी कि treel जो कि आपका jk tyre तरफ से आता है से जुड़े आपके कोई भी क्वेश्चंस हो आप नीचे पूछिएगा, मैं आपके सारे ही क्वेश्चंस का तुरंत ही जवाब दूंगा। और भाइयों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और लाइक एंड शेयर भी करें, जिससे कि मैं आपके लिए नए नए वीडियो ऐसे ही लाता रहूँ। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।